बीजेपी राश्ट्रे कारिकारणी के बैठक शुरू विदान सबाचिनावो और सरकार की उपलब्दियों पर होगी चर्चा मोहित कंबोस पर नवाब मलिक का पलटवार का हर ड्रग्स कान के मास्टर माइंड है पिज़ेपी नेदा गोवा में तीन दिवसी है मारी टाइम कॉनक्लेव शुरू हिंद महसागर छेत्र के बारा नौसेना प्रमुख ले रही हिस्सा महारास्रों में पूर्बुद्रिह मत्रिया निल देश मुख की और बढ़ेंगी मुश्किले कस्टडी लेने की तयारियों सी भी आई देश में पिछले 24 घंडे में आये करीब 10,835 नए कोरोना मामले 526 लोगों की मौत नमस्कार प्राइम टीवी मापका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुक हमेर उत्र शुरुवात करते हैं उत्तर प्रदेश बुलेटिन की उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमत्री और सपा के रास्ट्र अद्यक्ष अकलेश अदव अमबेडगर नगर में आयोजेत जनादेश रैली को संबोधित करेंगे अकलेश रैली के जरिये पदादी कारियों और कारेकरताओं से आगामी विधान सभाचनाओ की तैयारी में जुटने का आवाहन करेंगे वो बहुजिन समाज पार्टी से निशकाशित दो पूर्वनेता लाल जी वर्मा और राम आचार राजभर को समाजवादी पार्टी में शामल कराएंगे बता दे कि पच्चायत चुनाओ के दौरान पार्टी विरोधी गति विदियों में सनलिप्तता के आरोप पर ये दोनों नेता बसपास से इन निशकाशित हुए थे दिवाली के बाद से प्रदूशड का लेवल अच्चानक से बहुत बढ़िया है दिवाली पर पठाकों से फैले दोए ने आसमान में स्मॉक की मोटी चादर विछा दी है दिली सहित यूपी के कई इलाकों में प्रदूशड खतरनाक लेवल पर पहुँच गया है ताजनगरी में भी हवा जहरीली हो गई है छे सल बाद फिर सबसी अधेक हुई जहरीली हवाएं दोजार सोला के बाद दिवाली पर सबसे जादा रिकॉर्ड दर्ज हुआ है प्रदूशड हवा में भी सभी गैस की पाई जाती है वही शनिवार को 442 एक्यो आई रिकॉर्ड दर्ज हुआ हवाओं का लेवल खतरनाक दिखाई दे रहा है आगरा देश के सबसे प्रदूशड जिलों में पाचवे नमबर पर रहा तो प्रदूशड का स्थर लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और दिवाली की राज से ही ये सबसे उपर पहुच रहा है यानि रिकॉर्ड तोड रहा है और ताजनगरी आगरा की बात करे तो वहाँ पे भी ये बहानक स्थर पर पहुचता हुआ दिखाई दे रहा है सबसे प्रदूशित राज्चियों में से एक बन गया है आगरा और इसकी शिरुवात हुई दिवाली से जितनी जादा रोक लगाई गई उससे भी जादा पटा के फोड़े गई जिसकी वजह से आसमान धुआ धुआ हो गया है चारो तरफ स्मॉक की मोटी चादर दिखाई देने लगी है जससे आम लोगों को भी सांस लेने में दिक्कतों का सामना करना पट रहा है रुक करते हैं अगली खबर की तरफ हो मुख्यमंत्री योग्याद इतनात ने केंद्रिये कारगार महुला इटावा के नारियल फोड कर और रिबन काट कर उदगाटन किया सेम वहां की सुविधाओं और व्यवस्थाओं का जायजा लेते हुए केंद्रिये कारगार परिसर में रूदराक्ष के पौधों का व्रिक्षा रोपड किया गया उनके साथ राज्यमंत्री जै कुमार सिंग जैकी और अपरमुख्य सचिव अवनीश कुमार अवस्थी ने भी केंद्रिये कारगार परिसर में व्रिक्षा रोपड किया आजमगर पुलिस ने गोंडा से जिले में हत्या करने आये तीन शूटरों को गिरफतार किया है S.P.N.O. राग आर्या ने मामले में संसरी खेज खुला सकिया उन्होंने बताया कि गोंडा में पुलिस विभाग में तैनात आजमगर निवासी दरोगा ने भाई के हत्या रोपित के कतल सगी सुपारी दी थी दरोगा भी दूसरे दिन हत्ते चड़ गया पता दे कि पुलिस ने राणी की सराय थाना छेतर के अलीपुर डिह बाबा के पास से तीनों अभीयुक्तों को गिरफतार किया है इनके कब्जे से एक फोटो दो तमंचा नौ कार्तूस के साथ एक अपाची मोटर साइकल भी बरामद हुई है सराय जनपद आजमगड के द्वारा तीन अभीयुक्तों को गिरफतार किया गया है ये तीनों अभीयुक्त जनपद गोंडा थाना नवाब गंच के रहने वाले हैं इनका नाम है दीना नाथ यादव डफली यादव और दिवेंदर नाथ यादव जो एकी जगे के तीनों रहने वाले हैं इनसे पूश्ताच में ये पता चला है कि ये तीनों एक मर्टर करने के लिए जनपद में आये थे इनके पास से दो अवैद तमंचे तीन 303 बोर के कार्तूस और छे कार्तूस 315 बोर एक फोटो एक मोटसाय के लपाचे और लगभग 2000 रुपे बनामद हुए पूश्ताच में इनके द्वारा बताया गया है कि जनपद गोंडा में एक सब इंस्पेक्टर हैं अकलेश यादव जो ग्राम अलीपूर थाना रानी की सराय के रहने वाले हैं और ये वरतवान में थाना कोडिया फतेपूर जिले की किशनपूर थाना छेटर के इकौरा गा है जिसका वीडियो वारल होने के बाद पुलिस ने गाँ को छाबनी में तबदील कर दिया बता दे कि दो दिन पूर्व किशनपूर थाना छेटर के इकौरा गाउ में हुए विवाद में पुलिस ने दोनों पक्षों पर मुकदमा दर्ज करते हुए हिंदू संगठन के कार करताओं पर भी मुकदमा दर्ज किया था जिसका वीडियो सोशल मीडिया में वारल कर माहौल को बेगारने का प्रयास किया गया है इसको देखते हुए पुलिस स्पोर्स ने इकौरा गाउन निवासी राहुल चौदरी के घर के बगल में मुस्लिम समुदाय के लोगों की पुर में मजार बहुत पुरानी बनी हुई है चब उत्रा दोजा चौदा में बढ़ा कर बनाया गया था राहुल चौदरी के द्वारा साइट के दिवारों पर नारे लिखे गया है 145 CRPC की रिपोर्ट प्रेसित की गई है दोनों पक्षों के ब्रुद देखत्मक कारवाई तेजर रफतार दोबाई की आपस में जोरदा ठकर हो गई इसके बाद ठकर में पांच लोग गंभी रूप से घायल हो गई है घायलों को इलाज के लिए इस्पताल में भरती करा दिया गया है जहां से गंभी लोगों की हालत को देखते हुए हायर सेंटर के लिए उन्हें की जोरदार भीडन तो हो गई आपस में जिसके बाद पांच लोग गंभी रूप से घायल हो गई है जिसके बाद उन्हें हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है गंभी रहालत को देखते हुए होई बलंच शहर की खुर्जिया नगर कोत वाली छेत्र में संदिक परस्तितियो में विवाहिता की मौत हो गई बता दे कि विवाहिता का फंदे पर लटका हुआ शव मिला वहें माई का पक्षने ससुराल जिनों पर फासी लगा कर हथ्या करने का आरोप लगाया है सूचिना पर पहंची पुलिस ने शवो को पोस्त मौटम के लिए भेज दिया है और आग करने के दो बिन से खाना भी नहीं खाया उसने उस लग़ी को मार दिया तो मैं भी आ रहा हूं मैं वहां से आया मैंने देगा पैट पर लेकी हुए इसके परिवार वाला हमें यहां पुलिए उसकी सास मिली सब्सक्राइब और लोग सब पार लोगा मिलाता है लखीमपुर खिरी जिरे में गोवर्धन पुझा और भाई अदूज के दिन कई जगह पर दर्दनात सड़क हाथ से देखने को मिले मितौली थाना इलाके में अपने पिता की मौत की गमी में शामिल होने गई बेटी की ससुरा लोटते समय सड़क हाथ से में मौत हो गई हाथ से के दौरा दो बच्चों समेत पती भी गंभी रूप से घायल हो गया वही सदरकोतवाली लाके में भी एक अग्यात वाहर ने चाल लोगों को रौध डाला इस हाथ से में तीन की मौत हो गई एक घायल हो गया वही लगतार हो रहे सड़क हाथ से में बीते 24 गंटे में जिले में छै लो को को रौंद दिया राइबरेली जिले की कानून विवस्ता ध्वस्त होती नजर आ रही है आम नागरिकों और व्यापारियों के साथ साथ पत्रकारों के साथ भी खुले आम दबंग मार पीट कर रहे हैं बनादे कि विवात की घटना को कवरेज करने गए पत्रकार पर जिनों की संख्या में ग्रामीडों ने हमला कर दिया और मोटर साइकल की चाबी और मुबाइल फोन भी ले लिया राइबरेली के जिला जेल में बंदी की मौत हो गई है जिसके बाद बंदी की मौत से जिला स्पताल में इलाज के दोरानी मौत होई है और बंदी की मौत पर अपारी जनों ने आरोप लगाया है कि जेल में ठंड लगने के चलते उसकी मौत होई है हलाकि जेलर ने सभी आरोपों को सीरे से खारज करते हुए मौत का कारण उसका अक्सर बीमार रहना बताया है जेलर के मताबक अमेठी जेले का रहने वाला शादाव 2020 से निरुद्ध था उसे पेट में दर्द की शिकायत रहती थी और इलाज के दोरान अस्पताल में उसकी मौत हो गई जेलर ने कहा कि जेल में परियापत मात्रा में बिस्तर और कंबल भी क्यादियों को दिया गया है किसी बंदी की मौत जेल में नहीं बलकि एक शादाव पुत्र अश्फाक निवासि मुसर्रफ नगर जायस था जिसकी उम्र लगभग 25 वर्स थी उसकी तवियत बरावर खराब रहती थी वो 23 से 11 2020 में को आया था अपराद संख्या 306 वटे 20 में 1389, 411, 420, 419 में और वो बरावर पेट के दर्द की सिकायत बरावर रहती थी उसका उसका ट्रीटमेंट चल भी रहा था कल उसकी तवियत खराब हुई थी उसे जीला अस्पताल भेजा गया जीला अस्पताल में बदायू के आला पुर्थाना छेत्र में प्रेम प्रसंग के चलते युवती की गोली मार कर हत्या कर दी गई दरसल युवती अपने घर से जेवरात और नगदी लेकर गायब हो गई थी और उसके प्रेमी ने ही उसे गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया प्रेमी का को मौत के घाट उतारने के बाद प्रेमी फरार हो गया मामले में प्लिस ने कारवाई करते हुए मामले का खुलासा किया है ये बालिका को बुलाया ये दोनों लोग मिले और पूरी तैयरी के साथ इनके साथ जाने के लिए वो बालिका गई थी और उसने इंकार कर दिया और वो पहले से तैयरी में आया था तमन्चा ले करके आया था उसने दो फायरे इसके उपर किये जिससे इसकी मृत्व होगी मंचा लेकर आया था जहां युवती अपना सारा समान लेकर उसके पास आई दिवाले के रात तो उसने सारा समान दूटकर उसे मौत के घाट उतार दिया जिसमें उसे दो गोली भी मारी गई फिलाल उत्तर प्रदेशी खबरों में इतना ही आप बने रही है प्राइम टिवी क साथ